नमस्कार, मैं हूं दीपाली श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं satyahindi.com। satyahindi.com के इस खास कार्यक्रम suniye cinema में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। इस खास कार्यक्रम में हम आपको बताने जा रहे हैं बॉलीवुड की हफ्ते भर की खास खबरों के बारे में। मशहूर निर्देशक sanjay leela bhansali की फिल्मों का विवादों से गहरा नाता रहा है और अब उनकी अपकमिंग फिल्म गंगूबाई काठियावाड़ी विवादों में फंसती हुई नजर आ रही है। फिल्म को लेकर गंगूबाई के परिवार वालों ने sanjay leela bhansali, एक्ट्रेस alia bhatt और लेखक हुसैन ज़ैदी के खिलाफ बॉम्बे सिटी सिविल कोर्ट में केस दर्ज कराया है और इस मामले में तीनों को 7 जनवरी 2021 तक जवाब देने का वक्त भी दिया गया है। आपको बता दें कि गंगूबाई के परिवार वालों ने फिल्म की कहानी पर आपत्ति जताई है और फिल्म की कहानी लेखक हुसैन ज़ैदी की किताब माफिया क्वींस ऑफ मुंबई पर आधारित है। तो वहीं इस फिल्म में डॉन गंगूबाई की कहानी दिखाई जाएगी, जिसमें alia bhatt डॉन के किरदार में नजर आने वाली हैं। आपको ये बता दें कि गंगूबाई 60 के दशक में मुंबई माफिया में एक बड़ा नाम थी और कहा जाता है कि उनके पति ने सिर्फ 500 रुपये के लिए उन्हें बेच दिया था। इसके बाद वो वेश्यावृत्ति की दुनिया में आ गई थीं। इस दौरान उन्होंने बहुत सी लड़कियों के लिए काम किए थे। फिलहाल अब sanjay leela bhansali की फिल्म विवादों में फंस रही है और ये पहली बार नहीं है जब निर्देशक की कोई फिल्म विवादों में है। इसके पहले साल 2018 में उनकी फिल्म पद्मावत रिलीज हुई थी, जो भी विवादों में घिरी हुई थी। अब 7 जनवरी तक निर्देशक और एक्ट्रेस क्या जवाब देते हैं, ये आपको हम आगे अपडेट कर देंगे। आगे बढ़ते हैं तो अगली खबर ये है कि कोरोना वायरस का कहर देश भर में अब भी जारी है और ऐसे में लगातार सावधानी बरतने की हिदायत दी जा रही है। तो वहीं मुंबई के कुछ शहरों में कोरोना संक्रमण को देखते हुए सख्ती बरती जा रही है। मुंबई में 22 दिसंबर से 5 जनवरी तक नाइट कर्फ्यू लगाया गया है और इस बीच मुंबई एयरपोर्ट के पास स्थित ड्रैगन फ्लाइट नाम के एक पब में मुंबई पुलिस ने छापेमारी की थी। इस रेड के दौरान नाइट कर्फ्यू का उल्लंघन करने पर 35 लोगों के खिलाफ पुलिस ने केस दर्ज किया था, जिसमें एक्टर ऋतिक रोशन की पूर्व पत्नी और इंटीरियर डिजाइनर सुजैन खान और सिंगर guru randhawa का नाम भी शामिल था। इसके बाद खबरें आई थी कि सुजैन खान और guru randhawa को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है, लेकिन अब खुद सुजैन खान ने इन खबरों को गलत बताते हुए अपनी प्रतिक्रिया दी। उन्होंने इंस्टाग्राम पर एक पोस्ट शेयर किया और लिखा, पिछली रात मैं अपनी करीबी दोस्त के बर्थडे डिनर पर थी और हम में से कुछ लोग फिर शहर स्थित JW Marriott के ड्रैगन फ्लाई क्लब में गए थे। रात के 2:30 बजे अथॉरिटीज़ क्लब में आए। क्लब मैनेजमेंट और अथॉरिटीज़ के बीच बातचीत हो रही थी और बाकी गेस्ट को 3 घंटे के लिए रुकने को कह दिया गया था। हमें सुबह 6 बजे जाने की इजाज़त दे दी गई थी, इसलिए मीडिया के कुछ सूत्रों द्वारा जारी की गई अरेस्ट की खबर बिल्कुल गलत और गैर जिम्मेदारी का काम है। उन्होंने आगे लिखा कि मैं खुद नहीं समझ पाई कि क्यों हमें रुकने को कहा गया था या अथॉरिटीज़ और क्लब के बीच क्या परेशानी हो गई थी। मेरा ये बयान रिकॉर्ड में भी रखा जा सकता है। मुंबई पुलिस के लिए मेरे दिल में बहुत इज्जत है और आभार है। तो वहीं इस पूरे मामले में सिंगर guru randhawa का बयान भी सामने आया और उन्होंने माफ़ी भी मांगी। सिंगर ने कहा कि वो सुबह दिल्ली निकलने से पहले अपने कुछ दोस्तों के साथ मुंबई में डिनर कर रहे थे। उस रात हुई इस भूल के लिए वो माफ़ी मांगते हैं। बयान में guru randhawa ने यह भी कहा कि दुर्भाग्यवश उन्हें स्थानीय प्रशासन द्वारा जारी किए गए रात्रि कर्फ्यू के बारे में कोई भी जानकारी नहीं थी, लेकिन वो सरकार द्वारा जारी की गई सारी गाइडलाइंस का सम्मान करते हैं और उनका आगे से पालन करेंगे। इसके बाद सोशल मीडिया पर अलग अलग प्रतिक्रिया देखने को मिली। जब गिरफ्तारी की बात हुई थी तो guru randhawa और सुजैन खान सोशल मीडिया पर ट्रेंड कर रहे थे और लोग उन्हें काफ़ी खरी खोटी भी सुना रहे थे। लेकिन सुजैन खान के इस बयान के बाद काफ़ी चीज़ें क्लियर हो गई। फिलहाल इस मामले में अब सारी चीज़ें साफ हो चुकी हैं। आगे बढ़ते हैं तो अगली खबर यह है कि बॉलीवुड में ही मैन के नाम से मशहूर अभिनेता धर्मेंद्र के फैंस के लिए एक बड़ी खुशखबरी है। अमेरिका की New Jersey state general assembly और सीनेट ने संयुक्त प्रस्ताव पास करके धर्मेंद्र को लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से सम्मानित किया है। धर्मेंद्र के सिनेमा में अमूल्य योगदान को देखते हुए दोनों सदनों ने प्रस्ताव पारित किया था। अभिनेता को एक ऑनलाइन कार्यक्रम के जरिए ये अवार्ड दिया गया। इस कार्यक्रम का आयोजन अमेरिकी पब्लिकेशन बॉलीवुड इनसाइडर ने किया था और आयोजकों ने बताया कि धर्मेंद्र इस तरह के अवार्ड को पाने वाले पहले भारतीय अभिनेता हैं। उन्हें सम्मानित करने के लिए न्यू जर्सी बुलाने की योजना भी थी, लेकिन कोविड-19 के चलते इस कार्यक्रम को निरस्त करना पड़ा। तो वहीं इस अवार्ड को स्वीकार करते हुए धर्मेंद्र ने बॉलीवुड इनसाइडर का शुक्रिया अदा किया और कहा कि इस सम्मान से मैं बहुत खुश हूँ और मैं गर्व महसूस कर रहा हूँ। आपको ये भी बता दें कि धर्मेंद्र ने साल 1960 में फिल्म दिल भी तेरा हम भी तेरे से बॉलीवुड में डेब्यू किया था और उन्होंने करीब 60 साल के करियर में 300 से ज़्यादा फिल्मों में काम किया है, जिसमें शोले जैसी ब्लॉकबस्टर फिल्में भी शामिल हैं। धर्मेंद्र एक ऐसे अभिनेता हैं जिन्होंने हर तरह के किरदार निभाए हैं और आज भी उनकी अच्छी खासी फैन फॉलोइंग है। हाल ही में धर्मेंद्र ने अपनी होम प्रोडक्शन फिल्म अपने टू का ऐलान भी किया था। इस फिल्म में धर्मेंद्र एक बार फिर अपने दोनों बेटों सनी देओल और बॉबी देओल के अलावा पहली बार पोते करण देओल के साथ काम करते हुए नजर आएंगे। इस फिल्म का उनके फैंस को बेसब्री से इंतजार है। तो वहीं सोशल मीडिया पर धर्मेंद्र को इस अवार्ड के लिए लोगों ने खूब सारी बधाई भी दी।
एक्ट्रेस kangana ranaut आए दिन किसी न किसी वजह से चर्चा में रहती हैं। अब वो अपने घर को लेकर सुर्खियों में बनी हुई हैं। दरअसल मुंबई के सिविल कोर्ट ने उनके घर को टूटने से बचाने की याचिका को खारिज कर दिया है, जिसकी वजह से अब कंगना बॉम्बे हाई कोर्ट में जाने की प्लानिंग कर रही हैं। एक्ट्रेस के वकील रिजवान सिद्दीकी ने इस बारे में ट्वीट करते हुए लिखा, दिंदोशी सिविल कोर्ट में मेरी क्लाइंट मिस kangana ranaut की डीबी ब्रिज बिल्डिंग को लेकर दर्ज अंतरिम प्रोटेक्शन की याचिका खारिज कर दी गई है। अब हम इस मामले को लेकर बॉम्बे हाई कोर्ट में जाएंगे। आपको बता दें कि ये मामला साल 2018 में शुरू हुआ था, जब बीएमसी ने kangana ranaut के घर को लेकर नोटिस भेजा था और इस नोटिस में ये कहा गया था कि कंगना ने अपने खार स्थित अपार्टमेंट में गैर कानूनी कंस्ट्रक्शन करवाया है। इस नोटिस के जवाब में कंगना ने 2019 में कदम उठाया था, लेकिन अब एक्ट्रेस अपने घर को बचाने की कानूनी लड़ाई को हारने के बाद बॉम्बे हाई कोर्ट जाने वाली हैं। इसके पहले भी kangana ranaut कई कानूनी फचड़ों में फंस चुकी हैं। जैसे कुछ दिनों पहले लेखक जावेद अख्तर ने उन पर मानहानि का केस किया था, तो वहीं सोशल मीडिया पर अपने कई बयानों को लेकर भी उन पर केस किया गया था। लेकिन इसमें से एक बीएमसी द्वारा उनके ऑफिस के एक हिस्से में की गई तोड़फोड़ मामले में बीएमसी के खिलाफ उन्होंने एक याचिका दी थी और मुआवजे की मांग भी की थी और इस मामले में kangana ranaut बॉम्बे हाई कोर्ट से केस जीत चुकी हैं। फिलहाल इस नए केस में उनके साथ क्या होने वाला है, क्योंकि वो बॉम्बे हाई कोर्ट जाने वाली हैं और सिविल कोर्ट से वो मामला हार चुकी हैं, आगे इस पे क्या कार्रवाई होगी वो हम आपको अपडेट कर देंगे। अभिनेता सोनू सूद अब लोगों के लिए किसी मसीहा से कम नहीं है और यही वजह है कि लोगों ने उन्हें भगवान का दर्जा भी दे दिया है। अब आंध्र प्रदेश में स्थानीय निवासियों ने सोनू सूद का एक मंदिर बना दिया है। इतना ही नहीं, सामने आई कुछ तस्वीरों में लोग हाथ जोड़कर खड़े नजर आ रहे हैं। बता दें कि ये मंदिर आंध्र प्रदेश के डब्बा टांडा गांव में बनाया गया है और इस पर अभिनेता ने भी अपनी प्रतिक्रिया दी है और उन्होंने लिखा कि ये वाकई में मेरे लिए बहुत ज़्यादा खुशी की बात है, मगर मैं ये बता देना चाहता हूँ कि ये सब मैं डिज़र्व नहीं करता। मैं बस एक आम आदमी हूँ जो अपने भाइयों और बहनों की मदद करता है। सोनू सूद ने लोगों की मदद करते हुए सभी के दिल में एक खास जगह बना ली है और अब लोगों से उन्हें खूब प्यार मिल रहा है। तो वहीं पिछले हफ्ते खबर थी कि एक्टर ने अपनी फिल्मों में विलेन का रोल ना करने का फैसला किया था, लेकिन अब खबर है कि एक्टर चिरंजीवी ने फिल्म के एक एक्शन सीन में सोनू सूद को मारने से इनकार कर दिया। इस बारे में अभिनेता सोनू सूद ने बताया कि चिरंजीवी सर ने कहा कि मैं तुम्हें एक्शन सीक्वेंस में हिट नहीं कर सकता, अगर मैंने ऐसा किया तो लोग मुझे श्राप देंगे। एक और सीक्वेंस सीन था जिसमें उन्होंने अपने पैर मेरे ऊपर रखे थे, लेकिन वो सीन भी हमें फिर से शूट करना पड़ा। बता दें कि सोनू सूद और चिरंजीवी तेलुगु फिल्म आचार्य में एक साथ नजर आने वाले हैं और इसी फिल्म के एक्शन सीन्स में चिरंजीवी ने सोनू सूद को मारने से इनकार कर दिया।
फिलहाल अब ये सारे सीन्स फिर से दोहराए जाएंगे और इनकी शूटिंग फिर से होगी, लेकिन सोनू सूद की जो एक इमेज बन गई है एक मसीहा की तरह, उसकी वजह से उनका एक मंदिर भी बन चुका है और उन्होंने एक बड़ा फैसला किया था कि वो विलेन का रोल नहीं करेंगे, जिस पर उनकी काफ़ी सराहना हुई थी। तो वही हफ्ते भर की खास खबरों में आज की इतनी ही खबरें थीं जो मैंने आपको बता दी। अगले हफ्ते मैं फिर से हाजिर होंगी satyahindi.com के इस खास कार्यक्रम suniye cinema में। तब तक आप बने रहिए satyahindi.com के साथ। नमस्कार।
satya hindi का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर।